hello doston, आज के इस video में हम एक यहाँ पर एक कंफ्यूजिंग शब्द है तो इसको हम काफ़ी डिटेल में कवर करेंगे। बहुत सारे बच्चे आज भी इसको लेकर थोड़ा कंफ्यूज हैं, हालांकि पहले मैंने कई बार बच्चों को इसको एक्सप्लेन किया है। तो आज अलग से एक वीडियो लाई गई है आलोचनात्मक शब्द को लेकर। इसमें हम आलोचनात्मक शब्द यानी कि क्रिटिकली ये जो शब्द है जो कि एग्जाम में कई बार देखा जाता है, तो इसका क्या रियल अर्थ है इसको काफ़ी डिटेल में कवर करेंगे। इंपॉर्टेंट वीडियो है, समझ लोगे तो काफ़ी बेटर तरीके से अपना आंसर आप लिख पाओगे एग्जाम में। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं बिना किसी देरी के। तो यहाँ पे दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं आलोचनात्मक शब्द की कि इसका आखिर अर्थ क्या होता है। तो देखिए, कई बार आप अपने एग्जाम में जब बैठेंगे एग्जाम में तो जो क्वेश्चन पेपर होता है उसमें आप पाएंगे कि कई बार लिखा रहता है कि ये जो सिद्धांत है इसका आलोचनात्मक एक्स वाई जेड कोई भी विषय हो सकता है आपके क्वेश्चन का, तो उसमें लिखा रहेगा कि ये जो सिद्धांत है या कुछ भी है उसका आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए या आलोचनात्मक विश्लेषण कीजिए या आलोचनात्मक रूप से इसका विवरण दीजिए। कई बार ऐसे लिखा रहता है इंग्लिश में कि क्रिटिकली एनालाइज this topic या क्रिटिकली, critically Examine, कई बार ऐसे लिखा रहता है critically Examine the statement. कोई स्टेटमेंट लिख दी गई, उसके बाद कहा गया critically Examine this statement. मतलब कुल मिलाकर कहा जाए तो एग्जाम में कई बार आलोचनात्मक शब्द देखने को मिलता है। अब आपको करना क्या है, यहाँ पे आपको बात समझनी है कि अगर आपके एग्जाम में किसी क्वेश्चन में आलोचनात्मक लिखा रहता है तो मतलब क्या होता है इसका। तो मैं आपको इसका मतलब समझा देता हूँ। देखिए दोस्तों, आलोचनात्मक मतलब कई बार देखो आलोचनात्मक के साथ ही साथ आपको कई कभी-कभी समालोचनात्मक भी लिखा हुआ मिल जाता है, समालोचनात्मक विवरण प्रस्तुत कीजिए। तो इसका मतलब क्या होता है एक बार मैं आपको समझा देता हूँ। देखो कम शब्दों में समझिए। देखो aalochnatmak ka matlab होता है गुण और दोष की दृष्टि से। मतलब ये कि आलोचना में ये दोनों ही चीज़ें शामिल हैं। आपको गुण, गुण मतलब अच्छाइयाँ और दोष मतलब बुराइयाँ, दोनों ही बातें बतानी है। किसी भी क्वेश्चन में अगर लिखा है कि इसका आलोचनात्मक परीक्षण कीजिए या आलोचनात्मक विश्लेषण कीजिए, तो आप उस क्वेश्चन में उस संबंधित टॉपिक से, जिस भी टॉपिक से क्वेश्चन संबंधित है, लाइक कोई फॉरेन पॉलिसी से संबंधित है, जैसे कि मान लो कह दिया जाए कि अ, अमेरिका के साथ भारतीय संबंध का आलोचनात्मक विश्लेषण करो, तो इसका मतलब क्या है कि आलोचनात्मक रूप से मतलब क्या भारत के भारत की अच्छाइयाँ हैं अमेरिका के साथ संबंध बनाने में, क्या कुछ कमियां हैं हमारे संबंधों में, तो ये सारी बातें आपको बतानी पड़ेंगी। तो आलोचनात्मक विश्लेषण का मतलब है कि उस टॉपिक से संबंधित जो लाभ हैं, यानी कि लाभ को आप ऐसे भी लिख सकते हो, जो अच्छाइयाँ हैं, ठीक है, जो गुण हैं, तो आपको वो भी बताना चाहिए। साथ में ही, साथ में ही आपको जो, साथ में आपको जो दोष हैं, मतलब आपको जो दोष पता है उस टॉपिक से संबंधित आपको वो बताने पड़ेंगे, ठीक है। जैसे कि मान लो कोई टॉपिक है तो उसमें कई सारे दोष भी होंगे, कुछ कमियां होंगी उस सिद्धांत से संबंधित, तो वो भी आपको बतानी पड़ेंगी। मतलब ये है, सिंपल सा है कि aalochnatmak ka matlab गुण और दोष दोनों की ही दृष्टि से आपको आंसर लिखना होता है, आपको सारी बातें बतानी होती हैं, सही गलत सब कुछ। नॉर्मली अब आप लोग यहाँ पर कर क्या सकते हैं, देखिए कई बार आप लोगों को मैंने या आप लोगों को पढ़ा, कोई भी टॉपिक पढ़ा दिया जाता है आलोचनात्मक मतलब कोई भी टॉपिक आपको पढ़ा दिया जाता है और आप जब एग्जाम में बैठते हैं तो आप एग्जाम में वहाँ पे लिखा रहता है आलोचनात्मक विश्लेषण, तब आपको एक ही काम करना है, मैं अपनी तरफ से सलाह दे रहा हूँ आपको, आपको एक ही काम करना है, उस टॉपिक से संबंधित आपको जो भी बातें पता हैं उसे अरेंज कर कर आप वो सारी बातें लिखने का वहाँ पे प्रयास करें। ऐसा भी ना हो जाए कि आपका पेज बहुत सा, अगर आपको मान लो बहुत ज़्यादा पता है तो आप सारा ही लिखते जा रहे हैं, पेज भरते जा रहे हैं और आप बहुत ज़्यादा लिख चुके हैं, तो ऐसा भी ना हो, लेकिन अरेंज कर लें आप, एक लिमिट में कर लें और सारी बातें जो भी आपको पता है नेगेटिव पॉजिटिव वो सारा ही लिखने का प्रयास करें, तो आपका वो आलोचनात्मक विश्लेषण का क्वेश्चन पूरी तरह सही माना जाएगा। ज़रूरी यहाँ पर ज़रूरी नहीं होता कि आप स्पेशली लिखें कि ये इस इसके गुण हैं, ये जो टॉपिक है वो इस, इसके गुण ये रहे, इसके दोष रहे, ये रहे। आप बस लिखते जाएं जो भी बातें आपको पता है, कोई दिक्कत नहीं होगी, वो आलोचनात्मक विश्लेषण माना जाएगा। अब कन्फ्यूज़न ये हो जाती थी कि बहुत सारे बच्चे आलोचनात्मक विश्लेषण को आलोचना मान लेते हैं। हालांकि मैं बहुत लंबे समय से, आप लोग शायद नए स्टूडेंट हो सकते हैं, लेकिन मैं बहुत लंबे समय से बच्चों को ये बातें समझाते आया हूँ, ठीक है। तो आलोचना मतलब अलग होता है और इसका मतलब अलग होता है। कई बार लोग आप एक समझ सकते हो इसको, कई बार आप लोगों को कई बार कहा जाएगा कि दोनों का मतलब सेम है, लेकिन क्वेश्चन पेपर पर दोनों का मतलब अलग होता है, याद रखना। आलोचना का मतलब होता है बिल्कुल क्रिटिसाइज़ कर दो, बिल्कुल criticism मतलब होता है, मतलब पूरी तरह बुराई होती है, ठीक है। इसका मतलब पूरी तरह बुराई ही होता है aalochnatmak ka matlab, और aalochnatmak ka matlab बुराई अच्छाई दोनों ही हैं, तो इन दोनों का मतलब अलग है, याद रखना। क्वेश्चन पेपर पर तो पूरी तरह अलग है और मैं क्वेश्चन पेपर के हिसाब से ही बात कर रहा हूँ, ठीक है। तो क्वेश्चन पेपर में aalochnatmak ka matlab और आलोचना का मतलब पूरा अलग होता है। तो यहाँ I hope यहाँ तक आपको बात समझ में आ गई होगी। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक करें, comment करके अपना फीडबैक जरूर दें। Thank you.